दोस्तो आयम बात करने वाले हैं एक होस्पिटर के बारे में जो कि इतना ओंटिड है वहाँ जाने से बहले व्यक्ति एक बाद जरू सुचता है दोस्तो भारत में मौजुद है एक से एक बड़का रहस्मी जगय है और आले बात करने वाले हैं एक ऐसी रहस्मी जगया के बारे में जो की उत्राखंड़ी चंपाव च्रीवे में मौजुद है जिसे मांट एवर्ट करा जाता है दोस्तो यहां मुझुद है एक इमारत जो लोगी नेजर में एक होस्पिटल उगा करता था लेकिन भास तब में यहां हो लेती एक अतरना गिसर्च जिसकी वेसे लोग को अपनी जान होाने पड़ी थी दोस्तो क्या था यह माजरा क्या उत्रा खंडली सबसे बूतिय जवामा से एक क्यों माली जाती है दोस्तो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्रा जरू करें चलिए लोट के ट्रॉपिक पर आते हैं चंपा बचिने से पंदरा किलोमेटर की दूरी पर बसा एक छोटा सा कस्वर इसे मांट एवोट के नाम से जाना जाता है एवोट मांट को अंगरे जोने बसाया था इस जैने पर उस समय की करीब 16 प्राणी अमिलिया मौज़ूद है और पास में ही एक खूबसूरत चर्च लिए और चर्च के निचरे इस्तान पर एक कव्स्तान विए जहां पर 14-15 कवरे भी मौज़ूद है और इस होस्पिटल के पास में एक छोटा सा घर भी है जिसे मुक्ति वर्के नाम से जाने जाता है इस आस्पिटल को जौन हेराइट अबडनर बनवाय था ताकि यहां के निवास्यों को आसानी और फिरी इलाज बिल सके इस आस्पिटल में कई डॉक्टर्स को भी नुक्त किया गया था इस उस्ट्रेल के अगरीज यॉक्टर न भी अपना कारेवार समाला फिर यहां आया डॉक्टर मॉरिष डॉक्टर मॉरिष बहुती अन्वावी डॉक्टर था जो यहां आने वाले मॉरिषों को बहुत जल्दी ठीक कर देता था इसी कुछलता के कारण डॉक्टर मॉरिष और जीनी है किकिस सब्सक्राइब सब्सक्राइब करताλη। उसी समय और उसी दिन मरता था इसी वविस्वाड़ी को देखते हुए वहांगे बोले वाले लोग डॉक्टर मौरिस को दिल पर सक्तियों का स्वामी समझने लगी और डॉक्टर मौरिस भी अपनी बढ़ती हुश्वारत को देखकर काफी खुशता और कुछी समय बाद डॉक करें डॉक्टर साहिए उन्होंने देगा डॉक्टर मौरिस की भविस्वाड़ियां और दिव्शत्यों के वाइरे में सुना तो उन्हें दाल में कुछ काला मेसुस हुआ उन्हें लगा कि अगर ये सच है तो डॉक्टर मौरिस को अपनी बदनी और बच्चे की मौत का बहुत क्यों नहीं हुआ और उन्हें खुद अपनी मौत का बहुत क्यों नहीं हुआ जाच में ये खुलासा हुआ कि बास्तर में डॉक्टर मौरिस बहुती आज़ी लगती था वो एक दिन में 10-15 मरीजों कोई दितता था और जिनके बचने और ठीक होने की आसंगा कम होगी थी वो उने वही मौझूद एक मुक्ति कोटी में रहने के लिए बीज देता था और उस मुक्ति कोटी में बहती एवाज जाने के बाद वो बापस कभी नहीं आता था और उस मुक्ति कोटी में जानी के नहीं थी डॉक्टर्स और उसके कुछ सहयोगियों की थी बास्तर में उता कुछ नहीं था कि गंबीर विमारे से विमार लोगों पर डॉक्टर मॉरिस एक रिसर्च करता था और वो यह जानना चाहता था कि क्या जिन्दगी और मौत के बीच क्या कोई और विस्तिती है जिसमें वेक्टी ना तो जिन्दा हो और ना ही मरा दॉक्टर मॉरिस उन जिन्दा लोगों का दिमाग खोल देता था और यह पता लगाने की कोशिस करता था कि एक जिन्दा वेक्टी और मरे वेक्टी के दिमाग में क्या चलगा है और वो इंजेक्शन और धवा की मज़द से उनको वो एक ऐसी स्किदी में हटता था कि जिससे व्यक्टिन ना जो जिन्दा वागता है दूसर सब्दों में से समय जाए तो डॉक्टर मॉरिस यह पता लगाने की कोशिस कर रहा था कि किसी इंसान की जिन्दी की क्रतम होने और म मॉरिस उस गाओं के वीमा लोगों को अपना सिकार बनता था किसी व्यक्ति की मौत का दिन और सभी सामय बताने के पीछे कोई विसे सकती नहीं थी बलकि डॉक्टर मॉरिस खुद था ठीक उसी समय से कुछ टैंप पहले वो मरीज का सोथ करता था और फिर डॉक्टर मॉरिस के वज़ा इटक पर उसकी मौत हुआ थे और डॉक्टर मॉरिस की इसी गभी अलगत को वहां के लोग उसकी सकतिया और प्रतिवा समझ ले थे और इस रिसेच का खुलासा होने के बाद एक उनर्बन डॉक्टर द्वारा चला जा रहा एक विक्याद हॉस्पिटल एक कुक्य कि यहां पर रखा समान एक जगह से दरावनी आवाइस में देती हैं और हमें ऐसा लगता है जैसे कि हमें कोई भूर रहा हो और यह दीरे-दीरे दरावनी घटना है और जादा बढ़ने लगती है और वहां के इस्टाफ मेंबर्स का वहां की आत्माउं से सामना उने का कि आत्माउं ने अपने कभजे मतल लिया और कुछी दूनों बाद उन दो स्टाफ मेंबर्स की एक बुरी स्थी में मौत हो जाती है अब वहां के लोगों को लगने ड़ाता कि मांट अवर्ट का यह हॉस्पिटल बूतिया और काफी डराबना हो चुगा है तो दीरे-दीरे कि वहां के लोगों ने इसे खाली गन्दा सूर कर दिया और अब यह इंडिया की सबसे ड़ाबनी जबंगा से एक हो गया था तो दोस्तों कि आप भी ऐसी जगह जाना चाहोगे कमेंट करके जरूर बता है और वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राब जरू करें मि विश्टे आपसे अगरी बीडियों में